नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज आठ मार्च और शाम के पाँच बज के पचास मिनट और मार्केट ऑफ है। कल मार्केट ओपन होगी तो ashok leyland के अंदर कैसा मूवमेंट रहने वाला उसके बारे में हम बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए ashok leyland हो गया या निफ्टी ऑटो हो गया। निफ्टी ऑटो एक तरफ गिर रहा है क्योंकि देखिए निफ्टी ऑटो इसलिए गिर रहा है, एक तो यूके रशिया के वॉर की स्थिति बनी है, सेकेंडली जो सेमीकंडक्टर चिप्स की शॉर्टेज चल रही है उस वजह से और निफ्टी ऑटो शेयरों के अंदर आपको गिरावट देखने को मिल रही है। बट ashok leyland तो कुछ ज़्यादा ही गिर चुका है अब बाकी अदर शेयरों के अकॉर्डिंग। तो हम पहले आप बात करेंगे ashok leyland की, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। ashok leyland के ऊपर हमने समय समय पर कॉल दिया है और समय समय पर आपको एक्सप्लेन भी किया है कि कंपनी किस सेगमेंट के अंदर। देखिए कंपनी कमर्शियल व्हीकल के अंदर है, आप देख सकते हैं कंपनी के व्हीकल्स के ऊपर कंपनी की वेबसाइट पर मैं अवेलेबल हूँ इस टाइम पे। तो कंपनी ने जब क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया था, जब भी आपको अपडेशन दी थी, जब भी इसमें कॉल दी, जब भी अपने सारे टारगेट हिट हुए हैं। बट अभी क्या करना है आपको, इसके अंदर आगे का प्रोसेस, आगे का ट्रेडिंग व्यू क्या रहने वाला वो थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं ashok leyland के अंदर चल रहा क्या है। उससे पहले अपन चलते हैं निफ्टी ऑटो के अंदर क्या मूवमेंट रहा आज का वो देखते हैं। निफ्टी ऑटो गिर रहा है तो बाकी AutoShare के अंदर गिरावट तो देखने को मिलेगी आपको। तो मैंने गूगल पे ओपन कर लिया निफ्टी ऑटो। आज देखिए क्लोजिंग के टाइम पे, यानी पूरे दिन आज गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा था ढाई परसेंट की, बट लास्ट के जो एक घंटा बचा था उसमें निफ्टी ऑटो क्या पूरे निफ्टी ने रिकवर किया और नब्बे परसेंट की तेजी के साथ बंद हुआ। जीरो पॉइंट नब्बे परसेंट तेजी के साथ आज निफ्टी बंद हुआ, यानी कि पॉजिटिव टेरिटरी में निफ्टी जाके बंद हुआ। बट ये खुश होने का टाइम नहीं है क्योंकि देखिए निफ्टी के अंदर करेक्शन और होना स्टार्ट हो गई है। जो गिरना था वो गिर चुका, अब थोड़ा थोड़ा स्लो मूविंग के साथ निफ्टी रिकवर करना स्टार्ट करेगा और शेयरों के अंदर भी रिकवरी देखने को मिलेगी। अब देखिए क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पे, जो ऑटो निफ्टी है वो आज के दिन पे जीरो पॉइंट एटी फोर परसेंट तेजी के साथ ये बंद हुआ। तो पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने ऑटो निफ्टी ने हमारे को मोटा मोटा साढ़े दस परसेंट गिरावट दिखाई है। वन मंथ के अंदर साढ़े अट्ठारह परसेंट रिटर्न गिरावट के दिए अभी तक। सिक्स मंथ के अंदर पाँच पर साढ़े पाँच परसेंट रिटर्न दिए हैं गिरावट के। आप देखिए वन मंथ के अंदर मोटा मोटा ऑटो निफ्टी हमारे को साढ़े अट्ठारह परसेंट गिर चुकी है, तो बहुत ज़्यादा गिरावट हो चुकी है, ओवरसेल बहुत जोन में जा चुकी है। तो देखिए मैं ऑटो निफ्टी का चार्ट भी ओपन कर रखा है, यह देख सकते हैं ऑटो निफ्टी ओवरसेल बहुत जोन में जा चुकी थी कल के दिन पर, आज भी ओवरसेल बहुत जोन में ट्रेड किया तो अभी भी ओवरसेल बहुत जोन के अंदर है। तो ओवरसेल बहुत जोन में जब भी कोई इंडेक्स या कोई शेयर जाता है तो उसमें रिबाउंड देखने को मिलता है, उसमें तेजी देखने को मिलती है। जिस तरह से आप देख सकते हैं आज आज जो हैमर कैंडल बनी है तो ये इंडिकेट करता है तेजी को। कल क्या तेजी होगी गिरावट होगी वो तो कल का वॉर की स्थिति के बाद समझ आएगा। बट अभी ओवरसेल बहुत जोन के अंदर निफ्टी ऑटो निफ्टी फंसा हुआ है। आप देख सकते हैं एम एस सी डी पूरा over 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 sale बहुत जोन के अंदर है और आर एस आई भी हमारा ओवरसेल बहुत जोन के अंदर है। तो यहाँ से गिरावट के और भी दमखम देखने को मिल रहा है, बट रिबाउंड होगा पैनिक मत होइए क्योंकि ओवर सेल बहुत जब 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 लगता है तो शेयर या इंडेक्स में तेजी वापस देखने को मिलती है। तो हम पर्टिकुलर बात करते हैं ashok leyland के बारे में। तो ashok leyland N S E B S E दोनों पर रजिस्टर्ड है। इसका मार्केट कैप आज की डेट में उनतीस हज़ार एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए का। स्टॉक आर ओ सी इसका चल रहा five point six two percent का। बुक वैल्यू इसकी है पच्चीस पॉइंट फोर की। रिटर्न ऑफ इक्विटी इसका माइनस में two point eleven percent है। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया जीरो पॉइंट सात परसेंट। फेस वैल्यू इसका एक रुपये का है। कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे दे रही है। बाकी इसके क्वार्टर थ्री का रिजल्ट के हमने ओवरव्यू किया था, तो आप हमारी प्रीवियस वीडियो में जाके वहाँ से कम ashok leyland के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का ओवरव्यू देख सकते हैं। तो आज के दिन इसका ट्रेडिंग सेशन का वो देखते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं, इसके अंदर एक न्यूज़ निकल गई है, पहले उसको न्यूज़ को ओवरव्यू कर लेते हैं। देखिए, ashok leyland ने कर्नाटका के अंदर पाँच चार डीलरशिप भी डीलरशिप शॉप ओपन करने की बात की है। देख सकते हैं आप, चार डीलरशिप ओपन होंगे ashok leyland के कर्नाटक के अंदर, जिसमें हिंदुजा ग्लोबल हिंदुजा ग्रुप्स के साथ भी है जो, ठीक है। तो तो बेसिकली कर्नाटक के अंदर इनके चार डीलरशिप ओपन होने आ रही है और ये मर्जर होने वाला है हिंदुजा ग्रुप्स के साथ। तो बेसिकली सबसे ज़्यादा इनका जो व्हीकल कमर्शियल की सेल होती है वो होती है इनके कर्नाटक के अंदर। तो कर्नाटक के अंदर इसलिए इन्होंने हैवी हैवी व्हीकल के साथ साथ लाइट लाइट मोटर व्हीकल जो है इनके कमर्शियल व्हीकल, उनको भी लॉन्च वहाँ पे करेंगे। उसकी मार्केटिंग के लिए ashok leyland ने अपने न्यू डीलरशिप को ओपन करने जा रही है, ठीक है ना। ये डिसीजन लिया गया है बोर्ड मीटिंग के द्वारा, तो ये न्यूज़ निकल के आई है। तो ये न्यूज़ एक पॉजिटिव साइन है जिस वजह से तेजी देखने को मिली क्लोजिंग के हार के अंदर इसके अंदर। तो यहाँ से क्या तेजी दिखाएगा शेयर के, यहाँ से क्या वापस गिरावट होगा वो तो थोड़ा समझते हैं। तो पहले देखते हैं आज का इसका ट्रेडिंग व्यू क्या था वो समझते हैं। तो अभी भी ये देखिए जीरो पॉइंट जीरो पचास पैसे गिरावट के साथ ये बंद हुआ। आज ये ओपन होता निन्यानवे रुपये पंद्रह पैसे पे, हाई मारा इसने सौ रुपये तीस पैसे का, लो मारा इसने तिरानवे रुपये बीस पैसे का, फिफ्टी टू हाई है इसका एक सौ तिरपन रुपये पचास पैसे, फिफ्टी टू लो इसका तिरानवे रुपये बीस पैसे का। पाँच दिन के अंदर इसने अभी तक मोटा मोटा साढ़े पंद्रह परसेंट गिर चुका है शेयर। वन मंथ के अंदर मोटा मोटा अट्ठाईस परसेंट गिर चुका है। सिक्स मंथ के अंदर ये बीस परसेंट गिर चुका है। तो आप देखते हैं वन परसेंट वन मंथ के अंदर मोटा मोटा अट्ठाईस परसेंट गिर चुका है, यानी कि बहुत ज़्यादा सेलिंग हो चुकी है शेयर के अंदर जितनी होनी नहीं थी। तो अब जिसके चार्ट पे चलते हैं समझते हैं। तो देखिए मैंने इसका डेली चार्ट ओपन करा था। डेली चार्ट के सबसे पहले अपन चलते हैं मंथली चार्ट पे चलते हैं, फिर उसके बाद समझते हैं step by step monthly, weekly, फिर डेली चार्ट पे। तो ये मैंने इसका मंथली चार्ट ओपन कर रखा था। मंथली चार्ट पे क्या समझ आ रहा वो देखते हैं अपन सबसे पहले इसका। तो मंथली चार्ट पे आप देखेंगे जब जब इसमें कैंडल बनी है, बेरिश कैंडल बनी, जब जब इसमें तेजी के दमखम देखिए यहाँ पे एक बेरिश कैंडल बनी थी मार्च के मंथ में, तो फिर से यहाँ से रिकवरी होना स्टार्ट कर दी थी शेयर ने। और आज भी देखिए कल लास्ट मंथ भी एक अच्छी खासी, फरवरी के मंथ में एक अच्छी खासी बेरिश कैंडल हुई और इस मंथ भी मार्च में भी एक अच्छी खासी कैंडल बन रही है। और अब अभी आठ मार्च है, यानी कि पाँच छः ट्रेडिंग सेशन के अंदर इतनी बड़ी बेरिश कैंडल बन गई है, तो ये बहुत बड़ा इंडिकेट है गिरावट की तरफ। बट आर एस आई के अकॉर्डिंग अभी भी आर एस आई हमारा चौवालीस के आसपास चल रहा है, एम ए सी डी पे क्रॉस मूविंग हो चुकी है, गिरावट को दमखम दे रहा है और ये कैंडल नीचे की तरफ क्लोज हुई है। और सेकेंडली हमारा सेवन डेज के एवरेज अभी भी इक्कीस डेज और वन फिफ्टी, टू हंड्रेड और हंड्रेड डेज के एवरेज के एवरेज मूविंग के ऊपर ही ट्रेड कर रहा था। मंथली चार्ट पे ज़्यादा गिरावट का इंडिकेट नहीं है, क्योंकि जैसे ही ये रिकवर करेगा तो ये कैंडल फिलअप हो जाएगी, तो यहाँ पे तेजी के दमखम भी देखने को मिलेंगे। तो अब चलते हैं हम थोड़ा वीकली चार्ट देखते हैं इसका। तो वीकली चार्ट पे भी आज देखिए एक हैमर कैंडल बन के बंद हुआ है, ठीक है। बट यहाँ पे देखिए आर एस आई और M A C D, R S I बिल्कुल थर्टी के पास होकर टच होकर वापस हुआ है, ओवरसेल जोन ओवरसेल बहुत जोन में जा रहा था शेयर, तो वहाँ से रिकवर हुआ है वीकली चार्ट पे। तो वीकली चार्ट पे तो इस वीक में हमें सेकंड डे से वीक का, तो वीक पे एक हैमर कैंडल बनाया, तो हैमर कैंडल गिरावट देखिए लास्ट टू वीक पहले भी एक हैमर कैंडल फिर गिरावट देखने को मिली, तो गिरावट को दमखम अभी भी वीकली चार्ट पे दिख रहा है हमारे को। और देखते हैं यहाँ क्रॉस मूविंग हुई थी, वहाँ के बाद ये चौदह फरवरी के मंथ में, फरवरी के वीक था चौदह तारीख का, उसके आसपास एक वीक में क्रॉस मूविंग हुई तो वहाँ से गिरावट देखने को मिली है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसी क्रॉस मूविंग हुई थी ट्वेंटी वन डेज ने सेवन डेज की क्रॉस मूविंग हुई तो वहाँ से फिर से गिरावट देखने को मिली थी। बाकी इंडिकेट अभी तेजी के दिखा नहीं रहा कहीं से भी ना। तो अब देखते हैं यहाँ पे सपोर्ट कहाँ देखने को मिल रही है वो देखते हैं। तो एक सपोर्ट हमारे को दिख रहा है यहाँ पे, अभी तिरानवे पे जा चुका था शेयर, तो यहाँ पे अस्सी से लेकर चौरासी के बीच में एक सपोर्ट हमारे को दिख रहा है। अगर ये लेवल होल्ड कर जाता है, यहाँ से रिबाउंड करता है तो यहाँ से तेजी फिर दिखेगी। अगर ये अस्सी के लेवल को ब्रेक करता है तो फिर इसमें आपको जल्दी आपको इसके अंदर सत्तर के लेवल भी देखने को मिलेंगे। तो अस्सी चौरासी पे एक सपोर्ट दिख रहा है, अगर उस लेवल को होल्ड कर जाता है तो यहाँ से फिर से तेजी देखने को मिलेगी। अगर वो लेवल होल्ड नहीं करता तो यहाँ से फिर से गिरावट देखने को मिलेगी। तो ये देखने को मिल रहा है हमारे को, बट अभी आपको बाइंग नहीं करना, अभी वेट एंड वॉच पे रखना है। तो पहले हम चलते हैं डेली चार्ट पे इसके। तो डेली चार्ट पे देखेंगे आप तो डेली चार्ट पे पूरा राउंडिंग पैटर्न बन चुका है। आज जो ग्राफ ये ड्रैगन फ्लाई डोजी बनी, ये तेजी को दमखम देती है डेली चार्ट के अकॉर्डिंग। बट यहाँ पे देखिए एक राउंडिंग पैटर्न फिर से बन चुका है। आर एस आई हमारा ओवरसेल बहुत जोन में जा चुका था, उन्नीस के आ चुका था, तो यहाँ से वापस अप ट्रेंडिंग की तरफ तैयार हो रहा है। आर एस आई हमारा धीरे धीरे यहाँ से रिकवरी देखने को मिलेगी। तो आपको क्या करना है, अगर आपको अभी भी इसमें बाय करना है तो चौरानवे का स्टॉप लॉस लेके अभी भी इसमें बाय कर सकते हैं। बट मेरा मानना है इसे अवॉइड करिए अभी, क्योंकि एक लेवल है, मुझे फिर से इसमें गिरावट के दमखम देखने को मिल रहे हैं। बट अगर आप चाहते हैं इसमें बाय करने के लिए चौरानवे का स्टॉप लॉस से बाय करिए।
और इसमें जो ब्रेकआउट मिलेगा आपको सौ एक सौ दस के आसपास, फिर से इसमें रिकवरी, फिर से गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि डेली चार्ट पे इंडिकेट हमारे गिरावट के देखने को मिलेंगे। ये देख सकते हैं आप हंड्रेड डेज, वन फिफ्टी और टू हंड्रेड एम ए के नीचे ट्रेड जा चुका है शेयर, और सेवन डेज के नीचे भी जा चुका है। और R S I, M A C D सारे अप ट्रेंडिंग। जब तक आर एस आई हमारा तीस के आसपास नहीं आता जब तक इसमें बाइंग आपको नहीं करनी है। बट मैंने आपको जो बताया सपोर्ट है यहाँ पे अस्सी चौरासी के अस्सी से लेकर चौरासी के बीच में, अगर उस लेवल को होल्ड करता तो वहाँ से रिबाउंड करता तो शेयर के अंदर फिर से तेजी देखने को मिलेगी। बट अभी यहाँ से आपको फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी, क्योंकि कभी भी इसमें गिरावट देखने को मिल सकती है। तो अभी तो इसमें दूरी बना कर रखिए, अगर आपके पास हो तो होल्ड रखिए। ये जल्दी एक सौ दस के लेवल फिर से दिखाएगा, फिर वहाँ से रिकवरी होगी या नहीं होगी, फिर से गिरावट देखने को मिल सकती है। जब तक ये पॉजिटिव टेरिटरी में क्लोज नहीं होता दो ट्रेडिंग सेशन, जब तक इसमें फ्रेश बाइंग आपको नहीं करनी है। अभी हाल फिलहाल के लिए आपको अवॉइड करना है। अगर आप करना चाहते हो तो चौरानवे के स्टॉप लॉस से बाय करिए और पैसे बने रहिए। जल्दी इसमें एक सौ दस के लेवल भी देखने आपको मिल जाएंगे। बट मेरा मानना है इसमें इन्वेस्ट बिल्कुल नहीं करिए, अभी इसे अवॉइड करिए। I hope ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.